हेलो एवरीवन, कैसे हो दोस्तों? I hope आप अच्छे होंगे। देखिए आज का जो हरियाणा पुलिस Paper हुआ है, फर्स्ट शिफ्ट मॉर्निंग और सेकंड शिफ्ट इवनिंग में सभी आठों paper, आठों सेट, एक शिफ्ट में चार सेट, तो दोनों शिफ्टों के आठों सेट लेकर हम एक ही वीडियो में आए हैं। तो इकतीस अक्टूबर के paper को देखते हैं, एनालिसिस करते हैं कि कैसा paper आया हुआ था। जिनका कल और परसों है वो स्टूडेंट एक बार इन सभी पेपरों को ज़रूर देखें, अवश्य देखें। आपके लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली वीडियो, क्योंकि लगभग paper का पैटर्न पता हो जाएगा कि भाई कैसा paper आया हुआ था। ठीक है, तो आठों पेपरों को आप ध्यानपूर्वक पढ़ें। कल सेम ऐसा ही paper मिलने वाले आपको, यही पैटर्न। सबसे पहले हम बात करें Haryana Gk की, जो कि एचएससी कहती है भाई 25% Haryana Gk और 75% अदर जीके। लेकिन ऐसा अब, अब की बार इस paper में, आज वाले paper में कुछ नहीं मिला है। हो सकता है कल वाले में मिल जाए, आशा है, लेकिन पॉसिबिलिटी बहुत कम है। अगर पैटर्न यही रहा, ऐसा ही होगा, तो मेरे हिसाब से Haryana Gk कल भी नहीं मिलेगी। दूसरी बात करें स्टैटिक जीके की, तो वो भी ठीक ठाक ही थी और अच्छे क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन आए हुए थे। उसके बाद बात करें हम साइंस की, साइंस बहुत अच्छी थी। साइंस बहुत अच्छी ऐसी थी भाई, जिस कैंडिडेट ने कम से कम जिसका साइंस बैकग्राउंड है उसके लिए तो अच्छी बात है। और बैकग्राउंड का मतलब है कि भाई जिसका प्लस वन प्लस टू में साइंस पढ़ी है अच्छे से, या फिर टेंथ तक अच्छी साइंस है, तो उसके लिए ठीक थी। रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग की एक शिफ्ट में कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन थे, और जो लगभग क्वेश्चन थे वो सीटिंग अरेंजमेंट तीन, तीन से चार क्वेश्चन सीटिंग अरेंजमेंट के, ब्लड रिलेशन के हुए थे।
तो आप एक बार इन पेपरों को इन ज़रूर पढ़ें, एक बार सभी क्वेश्चन पेपर्स को अवश्य देखें, ध्यान से पढ़ें, वीडियो को प्यूज करके पढ़ें। अगर आपको ये ऐसा लग रहा है कि भाई बहुत ज़्यादा ज़्यादा तेज़ चल रहे हैं तो वीडियो के प्यूज करके देखें। एक्सेप्ट ऐसे ही क्वेश्चन आपको कल वाले एग्ज़ाम में देखने को मिल सकते हैं। देखिए कंप्यूटर के भी क्वेश्चन ठीक आए हुए थे, इजी थे, लेकिन Haryana Gk बहुत बहुत ही कम थी, ना के बराबर थी दोस्तों। आईपीसी है, ये भी चार से पाँच क्वेश्चन आईपीसी के भी हैं, जबकि पिछले एग्ज़ाम में दस दस क्वेश्चन दिए गए थे, लेकिन अब की बार आईपीसी के हरियाणा पुलिस से रिलेटेड सिर्फ दो से तीन, तीन से पाँच ही क्वेश्चन आईपीसी के मिलते हैं। बात करें दोस्तों <clears throat> कंप्यूटर की, कंप्यूटर भी अच्छा था, ठीक था, बेसिक कंप्यूटर था, इतना मुश्किल या टफ नहीं था। और बात करते हैं मैथ की। मैथ का जो मैथ था वो आठों सेटों में इतना डीपली मैथ नहीं था, ठीक है। जिस कैंडिडेट ने एसएससी या ग्रेजुएशन की लगभग जो तैयारी कर रखी है तो वो कंप्लीट मैथ को कर देगा, ठीक है। आकृति इससे पहले एग्ज़ाम में नहीं आती थी रीजनिंग में, लेकिन अब की बार हर सेट में आपको आकृति का एक से दो क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। अच्छा, अब की बार इकोनॉमिक्स भी पूछी गई है। पहले के पहले एग्ज़ाम में दो से तीन क्वेश्चन ही होते थे, अब की बार इकोनॉमिक्स के कई क्वेश्चन देखने में मिलेंगे। बात करें इंग्लिश की, <clears throat> इंग्लिश हर सेट में पाँच ही नंबर की थी, आठों सेटों में पाँच पाँच नंबर की ही इंग्लिश थी और पाँच नंबर की ही हिंदी थी, ठीक है। ये स्पेसिफाई है कि भाई इसका पाँच नंबर की ही इंग्लिश और पाँच ही की, ये बिल्कुल सही है।
लेकिन Haryana Gk ने बच्चों को मायूस कर दिया। इसी कारण बच्चे थोड़ा नर्वस फील हो रहे हैं कि वही paper पैटर्न चेंज कर दिया, क्योंकि एचएससी ने जो सिलेबस दे रखा है वो दे रखा है भाई 25% Haryana Gk और 75% other GK, reasoning, math, English, Hindi, computer, ठीक है, तो 75% अदर होगा। लेकिन अब की बार कर दिया 1% और 99%, 1% Haryana GK, other percent other subject. तो कल वाले और परसों वाले बच्चे थोड़ा ध्यान दें इस बात का। देखिए साइंस के क्वेश्चन है जो ये <clears throat> ये लगभग मैंने बता पहले बताया था, जैसे ये 28 क्वेश्चन है, ये बच्चा वही करेगा जो <clears throat> साइंस पढ़ रहा होगा, जिसका बैकग्राउंड साइंस होगा, बीएससी, एमएससी या फिर जो प्लस टू में अच्छी सी साइंस पढ़ रहा है, तो वो ही वही बच्चा इनको कर पाएगा, अदरवाइज नहीं। दोस्तों यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि एचएससी के सभी paper आपको इस चैनल पर मिलने वाले हैं। और Haryana Gk के लगभग वीडियोज़ हम आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करवाएंगे। पहले भी डाल रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो उनको भी ज़रूर देखें। देखिए <clears throat> लगभग सौ, सौ पे ये सौ पेज हैं आठों सेटों के, तो थोड़ा जल्दी जल्दी दिखाते हैं। जल्दी जल्दी से आप नज़र डालते रहो ताकि लेवल का पता चल जाए।
फ्रेंड्स, जो ये चैनल बनाया गया है ये केवल एचएससी के पर्पज़ से ही है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। बीच में इसीलिए नहीं बोल बोल रहा मैं, ताकि आपका थोड़ा ध्यान इधर उधर नहीं हो, क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ सकें। तो क्वेश्चनों को ज़रूर पढ़ें, जो बड़ा क्वेश्चन है उसको प्यूज करके देखें या नोट करें। जो जिनका कल और परसों एग्ज़ाम है वो कोडिंग डिकोडिंग रीजनिंग में और सीटिंग अरेंजमेंट ज़रूर अच्छे से करके जाएं। ठीक है, सीटिंग अरेंजमेंट से लगभग पाँच से छः क्वेश्चन आए हुए हैं और मिरर का भी हर एग्ज़ाम में आया है। देखिए, जो आकृति वाले हैं हर एग्ज़ाम में हर paper में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक मिरर वाला और एक फाइंड द फिगर, फिगर ढूंढने वाला। ठीक है, इनको आराम से देखें, इनको गलत ना करें स्टूडेंट।
देखिए जो ये क्वेश्चन है 85, ये पजलिंग का है। तो पजल वाले क्वेश्चन को आप आराम से करें, आप खुद पजल न हो। इस पर क्या करना होगा, आपने एक डायग्राम है बना के भाई इतने कुल स्टूडेंट है, इतने ये खेल खेलते, इतने ये, तो इस तरह से करें, रफ रफ पेज पर काम करें। एलिगेशन मिश्रण, मिश्रण वाला हर शिफ्ट में आया हुआ भाई, आठों शिफ्ट में एक क्वेश्चन मिश्रण एलिगेशन का हर शिफ्ट में आया हुआ है। जो ये Haryana Gk नहीं है तो ये जो नुकसान होगा उस स्टूडेंट को होगा, उन स्टूडेंटों को जिन्होंने केवल और केवल जो फोकस किया है Haryana Gk और हरियाणा करंट अफेयर पर किया था, तो उनके लिए नुकसान होगा इसमें। हो सकता है कल वाले एग्ज़ाम में मिल जाए, लेकिन आज न के बराबर थी।
अब दोस्तों ये जो स्टार्ट हो गए हैं इवनिंग शिफ्ट के सेट है, ठीक है। तो इवनिंग के paper देखते हैं, मॉर्निंग के आप ऊपर देख चुके हो। इसमें आपको एक सिमिलरिटी मिलेगी, लगभग पैटर्न एक जैसा ही मिलेगा। एक पैटर्न एक पैटर्न का मतलब है कि भाई जैसे सुबह वाले में पूछा गया है भाई यूएनओ की स्थापना कब हुई, वर्ष पूछ लिया, उसके बाद पूरी डेट पूछ ली, ठीक है। और उससे अगले से उससे अगले दूसरे paper में जैसे चार कोड है तो एक में ही यानी कि यूएनओ का चारों में एक जैसा ही क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। जैसे ये रहा नाइनटीन क्वेश्चन है, यू यूएन का वर्तमान महासचिव कौन है, ठीक है। इससे पहले paper में पूछा था यूएनओ की स्थापना कब हुई थी, तो ये लगभग एक जैसे ही हैं, ठीक है।
यदि सभी paper जैसे आज के दिए गए हैं अगर वैसे ही लेती है एचएससी इसी पैटर्न पर, तो परसों वालों जो दो तारीख का paper है जिन स्टूडेंट्स का, उनको फ़ायदा होने वाला है अगर पैटर्न यही रहा। अगर चेंज हो गया तो फिर थोड़ा बहुत नुकसान कह सकते हैं। चलो नुकसान तो नहीं होगा, जिसकी अच्छी तैयारी है उसको तो नुकसान नहीं होगा, चाहे कहीं से भी आ जाओ। लेकिन फिर भी थोड़ा हाँ आउट ऑफ सिलेबस होने पर बच्चा पढ़ता कुछ है, आता कुछ है, तो इसमें लॉस होता है, चाहे वो नंबरा का हो या क्वेश्चनों का। बात करें नॉर्मलाइजेशन की, नॉर्मलाइजेशन देखो अगर कल वाले में Haryana Gk ज़्यादा आती है या कोई भी पोर्शन ज़्यादा आता है इनमें से कम, तो नॉर्मलाइजेशन में करो या ना करो, लेकिन जिस बच्चे ने Haryana Gk ज़्यादा पढ़ रखी है और वो उसके एग्ज़ाम में Haryana Gk ज़्यादा आ गई तो उसका वो बेनिफिट होगा इस बात का, ठीक है, उनको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। और हो सकता है Haryana Gk ऐसी ऐसी डाली जाए कि वही बहुत हार्ड है, आउट ऑफ सिलेबस, तो हम ये नहीं कह सकते कि उनको बेनिफिट होगा। नॉर्मलाइजेशन मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए। यदि पैटर्न सेम है, सभी पेपर्स एक तरह से सेट एक जैसे कर रखे हैं, तो फिर नॉर्मलाइजेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। बेनिफिट होगा तो इसमें साइंस स्टूडेंट और जो सीजीएल वगैरह की एसएससी सीजीएल वगैरह की तैयारी करें बच्चे, तो उनको ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि साइंस बहुत डीपली पूछी गई है। हिंदी बेसिक थी, हिंदी बिल्कुल आसान थी।
ये एक से दो पेज दोस्तों आपको थोड़ा पढ़ने में कठिनाई होगी, क्योंकि ये जो पीडीएफ है इस paper की, इस सेट की, ये थोड़ी ही धुंधली या फिर ऐसे फ़ोन से ले रखी है जो जिसका कैमरा थोड़ा हा ठीक ठाक ही था, या फिर ये कह सकते हैं थोड़ी ही चलते चलते ले रखी हो किसी स्टूडेंट ने। तो इसमें जैसे आपको दिख रही है बिल्कुल ऐसा ही है, कोई धुंधली, बहुत धुंधली है, लेकिन क्वेश्चन दिख रहा है, ठीक है ना। क्वेश्चन को आप पढ़ सकते हो वीडियो पॉज करके आराम से। देखिए भाई ये बिल्कुल ठीक है।
ये इवनिंग का लास्ट सेट है दोस्तों।